नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि लौंग से किस प्रकार से होता है वशीकरण। तो चलिए शुरू करते हैं। पर ध्यान रहे, मांस मदिरा का सेवन करके आपको विधि नहीं करनी है। और अगर आप विधि करने में असमर्थ हैं और वशीकरण आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। मित्रों, आज की विधि हम आपको जो बताने जा रहे हैं वो बिना किसी मंत्र के बताएंगे। कई लोगों को संस्कृत का मंत्र बोलने में तकलीफ होती है, उनसे मंत्र नहीं बोले जाते, तो उन लोगों के लिए आज की विधि बहुत ही ताकतवर विधि है। ताकतवर वशीकरण बनाती है और दूर से वशीकरण बनाती है। कहीं पर भी आपको जाने की आवश्यकता नहीं, अपने प्रेमी के पास जाने की आवश्यकता नहीं। आपको बस जैसे हमने बताया है वैसे करें, गारंटी है हमारी वशीकरण होकर रहेगा। जिस प्रकार से आप तड़पते हो अपने प्रेमी के लिए, उसी प्रकार से आपका प्रेमी आपके लिए तड़पने लगेगा। बहुत ही ताकतवर विधि है, जैसे बताया है वैसे करें। सामग्री जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख रहे हो, आपको सात लौंग लेनी है। किसी भी कागज में सात लौंग आपको लेनी है। लौंग फूल वाली होनी चाहिए, बिना फूल की खंडित लौंग नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार की फूल वाली लौंग होनी चाहिए और सात लौंग आपको लेनी है। विधि के समय की बात करें तो किसी भी वार की रात्रि बारह बजे के बाद आप ये विधि रात्रि में कभी भी कर सकते हो। किसी भी वार की रात्रि बारह बजे के बाद पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको बैठना है, सात लौंग किसी भी कागज में लेकर, और पूरे विश्वास पूरी श्रद्धा के साथ आपको ये विधि करनी है। बहुत ही छोटी विधि है पर उतनी ही ताकतवर विधि है, दूर से वशीकरण की विधि है। चाहे आपका प्रेमी कितना भी आपसे दूर हो, यह विधि पूरी तरीके से उसके ऊपर असर करेगी। तो आपको जैसे सात लौंग आपने किसी भी कागज में ली, इस प्रकार से आपको उसे कागज के बीच में अच्छे से बांध लेना है। इस प्रकार से कागज में आपको बांध लेनी है। उसके पश्चात आपको इसे सीधे हाथ में रखना है। यह रात्रि बारह बजे के बाद होगा काम, ध्यान रखना, और पूर्व दिशा की ओर मुख करके होगा। इसे आपको सीधे हाथ में रखना है और सीधे हाथ में रखकर दो मिनट का घड़ी या मोबाइल में अलार्म लगाना है। दो मिनट का, सिर्फ दो मिनट का घड़ी में या मोबाइल में आपको अलार्म लगाना है। और उसके पश्चात आंखें बंद करके, ये सीधे हाथ में रहेगा, आंखें बंद करके अपने प्रेमी का चेहरा अंतर्ध्यान करना है पूरे दो मिनट तक। घड़ी या मोबाइल में अलार्म पहले लगाकर इसे सीधे हाथ में लेकर आपको आंखें बंद करके अपने प्रेमी का चेहरा अंतर्ध्यान करना है। अच्छे से अंतर्ध्यान करना है, इतना अंतर्ध्यान करना है कि आपको ऐसा लगना चाहिए कि वो भी आपके साथ बैठा है और वशीकरण करवाने में मदद कर रहा है। तो उसका चेहरा आपको अच्छे से अंतर्ध्यान करना है। जितना अच्छे से आप अंतर्ध्यान करोगे उतना पावरफुल वशीकरण होगा, ये याद रखना। तो आपके अंतर्ध्यान करने की पावर पर यह विधि निर्भर करती है। तो आपको सीधे हाथ में से लेकर दो मिनट तक उसका चेहरा अंतर्ध्यान करना है और जैसे ही दो मिनट कंप्लीट हो जाए आपको तुरंत इसमें ग्यारह बार फूंक मारनी है। तुरंत ग्यारह बार फूंक मारकर ग्यारह बार आपको बोलना है सामने वाले का नाम वशम। मान लीजिए कोई लड़की है, वो अपने पति का वशीकरण कर रही है, उसके पति का नाम है शैलेश, तो वो क्या बोलेगी? शैलेश वशम। फिर एक बार फूंक मारेगी। फिर दूसरी बार आपको मंत्र वो बोलना है, नाम बोलना है शैलेश वशम, फिर आपको फूंक मारना है। ऐसे आपको ग्यारह बार नाम और वशम बोलना है और ग्यारह बार इसमें फूंक मारनी है। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाए, दो मिनट आपने अंतर ध्यान कर लिया, ग्यारह बार फूंक मार के ग्यारह बार नाम ले लिया, उसके बाद आपको और इसे तकिए के नीचे रखकर सो जाना है। रात्रि में आपका काम खत्म हो गया। फिर सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर, शुद्ध होकर, नित्य क्रम से निवृत्त होकर आपको ग्यारह बजे के पहले पहले, ध्यान रखना, रात्रि में बारह बजे के बाद और दिन में ग्यारह बजे के पहले आपको इसे सीधे हाथ में लेकर वही प्रक्रिया करनी है। दो मिनट का घड़ी या मोबाइल में अलार्म लगाना है, दो मिनट तक चेहरा अंतर ध्यान करना है और फिर ग्यारह बार आपको नाम लेकर, जैसे शैलेश वशम, अपने प्रेमी का नाम लेकर ग्यारह बार इसमें फूंक मार देनी है। ग्यारह बार नाम लेना है, ग्यारह बार फूंक मार देनी है, दो मिनट तक अंतर ध्यान करने के बाद। और उसके पश्चात आपको सीधे जाकर इसे किसी भी सुनसान जगह पे, किसी भी सुनसान जहां पर कोई आता जाता ना हो, शहर के बाहर की साइड, गांव के बाहर की साइड जाकर आपको इसे जला देना है। अच्छे तरीके से ये जलना चाहिए। किसी भी सहायता से, आप कागज की सहायता से या किसी भी तरीके से आप इसे जला सकते हो। ये पूरा जलना चाहिए, कपूर की सहायता से, जो लंबे टाइम तक जले और इन लौंगों को पूरी तरीके से जला दे। और इसे जलाकर आपको घर पर आ जाना है। बस इतना काम आपको करना है। अगर ये आपने कर लिया तो हम आपको गारंटी देते हैं कि उसी दिन, जिस दिन आपने इसे जलाया है, उसी दिन शाम तक आपको इस विधि का रिजल्ट मिल जाएगा। चाहे आपका प्रेमी आपके घर के सामने रहता हो, चाहे आपका प्रेमी कई हजार किलोमीटर दूर रहता हो, ये वशीकरण की शक्तियां उस तक जाएगी और उसे पूरी तरीके से आपका गुलाम बना देंगी, आपका प्यार का दास बना देंगी। तो आपको यह विधि करनी है। किसी भी प्रकार की अगर प्रेम संबंधों में दिक्कत है या फिर आपके दाम्पत्य जीवन में कड़वाहट है, डाइवोर्स तक मामला पहुंच गया है, पति पत्नी में अनबन है, प्रेमी छोड़ रहा है, प्रेमी धोखा दे रहा है या किसी थर्ड पर्सन के चक्कर में जा रहा है, किसी से कुछ बताने की जरूरत नहीं, किसी को कुछ बोलने की जरूरत नहीं, किसी से लड़ाई झगड़ा करने की जरूरत नहीं। आप सिर्फ सात लोगों का उपाय करिए, आपका प्रेमी कहीं नहीं जा पाएगा, डाइवोर्स का मामला खत्म हो जाएगा और आप हमेशा के लिए एक साथ रहोगे। आपका प्यार आपका जीवन साथी बन जाएगा। माता रानी आपको जरूर सफल करेगी। मित्रों, विधि को लेकर आपके मन में कोई सवाल है या आपसे कोई गलती हो गई है या फिर आप ये विधि आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें। आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी।